धर्म का मामला जो हमारे यहाँ हुआ और पूरी दुनिया में हुआ, जिसको रिलीजन हम कहते हैं, उसमें दो तरीके के ट्रुथ मिक्स हुए, एक ज्योग्राफिकल ट्रुथ और एक स्पिरिचुअल ट्रुथ। देखिए, आप पूरा भारत के स्क्रिप्चर्स देख लो तो उसमें जो सबसे बड़ा विलन है वो रावण नहीं है, सबसे बड़ा विलन दुर्योधन नहीं है, सबसे बड़ा विलन अहंकार है। अपने सपनों के साथ अपनी क्षमता को चेक करो। लोग सपना ही देखते रहते हैं, क्षमता नहीं देखते। तो अमिताभ बच्चन ने केबीसी में सूत्र के तौर पे कहा था और उसकी लाइफ में भी उसने अप्लाई किया, सीखना बंद तो जीतना बंद।
आपके पास में एक पूरा मतलब के लाइब्रेरी जैसा बिल्कुल कलेक्शन है। आई थिंक नौ हज़ार से ज़्यादा किताबें हैं, बारह हज़ार।
हाँ, बहुत <laughs> आपने पूरा रिसर्च करके रखा।
तो अभी एक चीज़ हम डिप्रेशन या सुसाइड की जैसे अभी बात तो चली, तो मैं इस फील्ड में काफ़ी काम करता हूँ, तो रेगुलरली बहुत सारे लोग इसमें रहते हैं और आजकल जो स्ट्रेस है वो इतना ज़्यादा बढ़ बढ़ गया है, स्पेशली पेंडेमिक के बाद। तो तो कोई भी काम लोग करते हैं उसमें स्ट्रेस तो आता है, राइट? और आप तो जैसे राइटिंग में हैं और मैं भी लिखता हूँ, तो कई बार लिखने के लिए एक बहुत ही स्टिल और बिल्कुल क्लियर माइंड बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। तो आप क्या ऐसे प्रैक्टिसेस करते हैं जिससे कि अगर कोई कोई स्ट्रेस है या कोई बर्नआउट है या फिर कोई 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 एक ब्लॉकेज अंदर है तो उसको रिलीज़ कर सकें और बिल्कुल फ्रीडम के साथ लिख सकें, तो वो क्लैरिटी ऑफ माइंड क्या कुछ प्रैक्टिसेस हैं जो आप करते हो जो लोग भी फॉलो कर सकें?
ये बात तो बिल्कुल सही है, मैं सहमत हूँ कि क्लैरिटी के बगैर आप कुछ भी कर नहीं पाते। जीवन में जितने महापुरुष हुए, महापुरुष ही क्यों, स्त्री भी हुए, हमें जेंडर बायस तो इस जमाने में नहीं रखना चाहिए, तो जितने लोग हुए यो आप देख लीजिए, उसमें और कुछ चीज़ हो ना हो, क्लैरिटी तो थी।
यस, राइट,
तो क्लैरिटी तो बेस है आपका, ये होना ही चाहिए। लेकिन जो आपने बताया कि उसके लिए आप क्या करते हैं, तो मैं तो कुछ नहीं करता, मैं कोई meditation नहीं करता, मैं कभी इतना वक्त भी कभी नहीं मिलता, लेकिन मेरा meditation हो जाता है क्योंकि मैं जो इन्वॉल्व हो जाता हूँ तो पूरा इन्वॉल्व हो जाता हूँ किसी भी चीज़ में। आप मुझे ट्रैफिक में बिठा दीजिए, लोगों ने देखा भी है काफ़ी सारे लोगों ने कि मैं मैं सपोज कहीं पे जाना है और मुझे लिखना है तो मैं मूवी थिएटर के बाहर भी लिख सकता हूँ, रिकॉर्ड भी कर सकता हूँ, वीडियो अगर रिकॉर्ड करना है तो रिकॉर्ड भी कर सकता हूँ, दुकान में जाना है तो दुकान के बाहर खड़ा रह के कर सकता हूँ, भीड़ में कर सकता हूँ। आप अपना काम कीजिए, मुझे मत बुलाइए। अब मुझे बुलाओगे तो मेरी थॉट प्रोसेस बंद हो जाएगी। मुझे मत बुलाइए, मैं कर सकता हूँ, ये मेरा meditation ही है, तो मैं चौक पे खड़ा होकर ये कर सकता हूँ, ये पहले से ही है। तो मैंने कोई इसके लिए कोई स्पेशल कोई ट्रीटमेंट नहीं की कि भाई ये करना चाहिए, ऐसा करना चाहिए। लेकिन एक बात मैं कहना चाहता हूँ, एक गालिब साहब का शेर है, बड़ा अच्छा शेर है, मुझे अच्छा लगता है कि भाई बाजी चाहे अतफाले दुनिया मेरे आगे, होता है शबो रोज़ तमाशा मेरे आगे।
एक प्रकार से डिटैचमेंट एक्सरसाइज भी है। बाजी चाहे अतफाल मानी छोटे बच्चों के खेलने का बगीचा। ओके, बाजी चाहे अतफाल दुनिया मेरे आगे, ये दुनिया जिसको हम कहते हैं वो छोटे बच्चों के खेलने का बगीचा है। होता है शबो रोज, सुबह शाम, तमाशा मेरे आगे।
ओके,
मैं इसको एंजॉयमेंट के तौर पे लेता हूँ। बच्चा आपको कुछ कह भी देगा या कुछ फेंक देगा तो उसका इंटेंशन तो आपको पता है कि तो छोटा बच्चा है, ये तो खेल रहा है। ये पूरा जो साक्षी भाव बोलो, स्थित प्रज्ञता बोलो, जो भी आप बोलो, विटनेस कॉन्शियसनेस।
विटनेस कॉन्शियसनेस, जैसे विटनेस कॉन्शियसनेस हम जो बोलते हैं, यस,
तो मेरी एक छोटी सी गुजारिश ऐसी है, ऐसी इच्छा है कि मैं हर लोगों को कहता हूँ कि अपने आप के बच्चे को जिंदा रखे। वो विस्मय होगा ना आपके अंदर, आपकी आंखों में तो विस्मय आ जाता है, लेकिन आपके अंदर भी विस्मय होगा तो आपको meditation की जरूरत नहीं पड़ेगी। बच्चा कभी meditation नहीं करता।
sense of wonder is, yes, that should be there, जो कि आई थिंक अगर हम आजकल इतनी हैक्टिक और इतनी फास्ट पेस लाइफ देखें तो ज़्यादातर लोग बहुत ऑटोमेटिक और मशीन ओरिएंटेड लाइफ जी रहे हैं।
Sense of wonder, perfect word.
मतलब कि रविंद्रनाथ टैगोर की एक कविता है जो ओस की बूंद पे उन्होंने लिखी है, एक ओस की बूंद है बस, और उस पर उन्होंने कविता लिख दी। मतलब आ, सुन के ऐसा लगता है कितना सेंस ऑफ वंडर रहा होगा कि एक बूंद के ऊपर पूरी की पूरी कविता आ गई। और कई बार हम लोग नायग्रा फॉल पे जाके भी यही बातें कर रहे होते हैं कि मेरे घर में पानी नहीं आ रहा, यहाँ पानी वेस्ट हो रहा है।
<laughs> और वहां पे वो थेपला और सूखी भाजी लेके खाने भी बैठते हैं कि भाई <laughs> चलिए नायग्रा तो नायग्रा का काम करेगा, हम अपनी पेट पूजा पहले कर रहे हैं।
यस, बहुत बढ़िया आपने ये पॉइंट कहा कि एक सेंस ऑफ वंडर भी बहुत ज़रूरी है, वो क्यूरियस रहना बहुत ज़रूरी है।
वो आपको स्ट्रेस से बचाएगा सर। ये मैं मैंने अनुभव किया है, क्योंकि अब कुछ हो गया ऐसा कि जो आपको पसंद बिल्कुल नहीं आया और आप थोड़े टेंशन में आ गए, ये आ गया, और फिर ग्रेजुअली वो जैसे बच्चा खेलते हुए गिर जाता है, रोने लगता है, तो छोटा बच्चा जो है वो आप देख सकते हो कि भाई पाँच दस मिनट का मामला है, फिर वो वापस खेलने लगेगा, थोड़ा सेटल हो जाएगा, खेलने लगेगा, unless it's too big an injury, तो वो के फिर वहीं पे ही खेलने लगेगा, उसी के साथ खेलने लगेगा।
Yes, right,
ओके, तो ये जो मैं कहता हूँ कि भाई आप क्रोध करो, क्रोध आ जाता है, करो क्या करो, मानी आप बुलाओगे क्रोध को, ऐसा तो नहीं होगा, क्रोध तो यूं ही आ जाएगा, बगैर बुलाए आ जाएगा। महादेव को भी आ जाता था, हमारे तो कहानी है। तो क्रोध को टिकने मत दो, बोल दिया, लिख दिया, कुछ कर दिया, ओके, अपने आप पे भी कुछ किया कि भाई ये ऐसा कैसे कर दिया, जैसे वो बैट लगाता है ना, वो बैट्समैन अगर आउट हो जाता है तो वो पछाड़ के बैट को वो सेल्फ क्रिटिक हो जाता है कि क्यों मैंने ऐसा शॉट खेला।
यस, सेल्फ क्रिटिसिज्म भी चलता है।
हो सकता है for a momentary it's fine, you are human, it shows that you are not God, you are human.
freedom to make mistakes. तो लेकिन फिर क्या, उसको टिकने मत देना। हम क्या करते हैं, उसको संभाल के रखते हैं। उसने ये बोला, इस ये हो गया आज मेरे साथ, ठीक है। बच्चे वाला मामला यही तो है कि स्ट्रेस फ्री हो जाओ, हो सकता है हो गया, वो उसको बहने दो, बह जाएगा। जैसे पानी आया, बारिश हो गई, बह गया,
जय जी, क्या आप इसमें मानते हैं? अभी रिसेंटली हमारे यहाँ पे एक गेस्ट थे निखिल चंदवानी जी करके, तो वो एक चलाते हैं मिशन जिसमें कि अगर आपके अंदर स्ट्रेस या डिप्रेशन है तो जस्ट लिख दें, आप लिखें उसके बारे में, भले ही कोई पढ़े या ना पढ़े, सिर्फ लिख देने से आपका बहुत कुछ है जो कि बाहर आ जाता है, राइट?
कैथार्सिस हो जाएगा। यस
सो आपका इस पे क्या कहना है, क्या रीडिंग और राइटिंग ये इनमें हीलिंग पावर है कि can they heal you specially on mental emotional level?
Yes, उसमें थोड़ा बहुत तो मैं मानता हूँ। मेरे माता पिता जिसकी मैंने बात की, तो उनको जब मैंने आ, उनसे दूर हुआ, क्योंकि उनको परमानेंटली विदा किया स्मशान में, जब उनको मुखाग्नि दी बेटे के तौर पे, तो एक पूरा विषाद छा ही जाता है। लेकिन आ, उसमें से मैं बाहर आ सका, उसकी वजह जैसे आपने बताया वो रीडिंग और राइटिंग है। मोमेंटरी आपको ऐसा ही लगता है, इसके लिए हमारे यहाँ संस्कृत में एक शब्द है स्मशान वैराग्य। आपको लगता है सब कुछ छोड़ दो, जला दो, फूक डालो ये दुनिया, ये ये एक आता है फेस, हर किसी की लाइफ में आता है। नहीं आता है तो आपको मान लेना पड़ेगा कि ये इंसान नहीं है, पत्थर है।
<laughs>
उसके पास बोले जावेद अख्तर का एक ये, ये शेर भी मुझे अच्छा लगता है, बहुत आसान है पहचान इसकी, अगर दुखता नहीं है तो दिल नहीं है, दिल है तो दुखेगा, ये तो पहचान है उसकी कि दुख रहा है तो आपको, आप सेंटिमेंटल हो, तो संवेदनशील हो, इसीलिए तो इंसान कहते हो, वरना तो पशु पंखी बन जाओगे।
क्या बात है,
तो दुखेगा। लेकिन ये रीडिंग और राइटिंग आपको कैथार्सिस, जैसे आपने बताई कि भाई आप लिख दो, बोल दो किसी के साथ। मैं कहता हूं कि अपने कुछ ऐसे दोस्त रखो, ऐसे ठिकाने रखो, हम उम्र दोस्त ना हो तो ऐसे कुछ लोग रखो जीवन में कि जहां पे आप अपने दिल खोल के बात कर सको, तो आप लाइट हो जाओगे। जो हेवी फील कर रहे होगे अंदर से, अगर बोल दिया कुछ, एक्सप्रेस कर दिया, लाइट हो जाओगे। तो ये कर सकते हो आप, ये करना भी चाहिए, ये बार बार करना चाहिए। क्लिनजिंग प्रोसेस है, जैसे वो डेटॉक्स प्रोसेस होती है या फ्लॉस प्रोसेस होती है दांतों की, ये क्लिनजिंग प्रोसेस है हमारी।
एक मेंटल क्लेंजिंग आपकी प्रॉपरली, जो एक जो सप्रेशन करने से कई बार आप अंदर एक एक फोर्स डेवलप हो जाती है, सफोकेशन डेवलप हो जाता है।
या आपने बिल्कुल घुटन हो जाती है। यस,
सो जय जी, आजकल अगर हम देखें कि जो डिजिटल वर्ल्ड ज़्यादा हो गया है, तो क्या आपको लगता है कि जो ट्रेडिशनल राइटिंग वाला जो चार्म है वो चार्म थोड़ा सा जा रहा है, या जो फिज़िकल बुक रीडिंग जो है वो चार्म क्या क्या जा रहा है, लोग डिजिटल पे ज़्यादा शिफ्ट हो रहे हैं, और दोनों में क्या डिफरेंस होता है, और अगर आपको चूज़ करना पड़े तो which one is better way?
देखिए हैबिचुअली तो मैं ट्रेडिशनल बुक रीडर हूँ, क्योंकि मेरे बचपन में तो डिजिटल था ही नहीं।
तो जैसे वो डीएनए की प्रिंट की हम बात कर रहे थे तो उसमें ये भी प्रिंट है कि भाई किताबें हाथ में लेके पढ़ने का एक और मज़ा आता है। लेकिन अब अपग्रेडेशन के बारे में सोचे, क्योंकि दुनिया एक ही तरीके से चलती नहीं है, वरना तो हमें सत्रहवीं, अठारहवीं, सोलहवीं, पंद्रहवीं, चौदहवीं शताब्दी में जीना पड़ेगा। तो काफ़ी सारे चेंज हमने लिए ना, हम जो कपड़े भी पहन के बैठे हैं वो भी चेंज है, जिस तरीके से बात कर रहे हैं वो भी चेंज है, तो अब पढ़ने के तरीकों में भी चेंज आएगा, we have to accept it.
Change is important,
क्योंकि मेरी आदत हाथ में किताब लेके पढ़ने की है, मैं अब आज की जनरेशन के बच्चे को नहीं कह पाऊंगा कि नहीं सिर्फ हाथ में लेने के पढ़ने से ही किताब किताब होती है। तो वो सोच के तरीके, प्रिंटिंग, गुटनबर्ग ने प्रिंटिंग प्रेस निकाला, उसके बाद प्रिंटिंग से आया बुक का तरीका, अब आएगा वो डिजिटल से आएगा, वो स्टीव जॉब्स, गुटनबर्ग से स्टीव जॉब्स तक पहुंच गए। तो मैं ऐसा नहीं हूं कि भाई ऐसा कहता हूं नहीं डिजिटल वाला रीडिंग है वो कमतर है, बुक वाला ही बेहतर है। हाँ, अपनी अपनी चॉइस है, अपनी अपना कंफर्ट लेवल है। किसी को एक कलर पसंद आता है, किसी को दूसरा कलर पसंद आता है। पॉइंट ये है कि आप सोचते हो या नहीं, पॉइंट ये है कि आपको रीड करने में ऑन स्क्रीन पढ़ते हो या किताब लेके पढ़ते हो, पढ़ना आपको अच्छा लगता है या नहीं, क्योंकि it is important कि आप पढ़ सकते हो।
that is important, yes.
मैं मैंने आपको किंडल दिया, लेकिन आप किंडल में किताब पढ़ोगे या नहीं पढ़ोगे, या ऐसे ऐसे पलट के रख दोगे साइड।
तो पढ़ने की बात यहाँ पे आ रही है तो कि आपके पास में एक पूरा मतलब के लाइब्रेरी जैसा बिल्कुल कलेक्शन है। आई थिंक नौ हज़ार से ज़्यादा किताबें हैं, बारह हज़ार बारह हज़ार से ज़्यादा मैगजीन्स हैं आपके पास में, छः सौ से ज़्यादा डीवीडी सीरीज़ हैं।
हाँ, बहुत <laughs> आपने पूरा रिसर्च करके रखा है।
तो इतना एपिटाइट फॉर लर्निंग मतलब कैसे आपके अंदर जस्ट क्यूरियोसिटी है जो आपको ड्राइव करती है?
ये अच्छा भी लगता है कि क्यूरियोसिटी के ड्राइव तो है ही। एक बात ये भी है कि मैं कलेक्शन इसलिए भी करता हूँ कि मुझे लगता है कि भी हमारे यहाँ ये वैल्यू नहीं है इसकी। हम क्या करते हैं, आर्काइवल वैल्यू नहीं है किसी भी चीज़ की, क्योंकि हमारी श्रुति स्मृति की परंपरा हजारों सालों रही, तो हमने कोई डॉक्यूमेंटेशन वाला मामला कभी किया नहीं। लोग जबान दे देते थे और मान जाते थे। हमारे यहाँ कहानियों में भगवान ने वरदान दिया तो हमको स्टैम्प पेपर लेके नहीं जाते थे कि भाई लिख के दे दो कि ऐसा होगा। वरदान दे दिया, हम चले गए तपस्या करके, ये मामला था हमारा। तो अब क्या हुआ कि फिर दुनिया तो डॉक्यूमेंटेशन और आर्काइव्स में चलती है, तो हमारे देखिए हमारी काफ़ी सारी चीज़ों की जो ओरिजिनल लोग हैं उनके पास आर्काइव नहीं है। बड़े बड़े लोगों की बात आप छोड़ दीजिए, आप ऐसे फिल्म मेकर मिलेंगे कि उनके पास अपनी फिल्मों की कोई नेगेटिव प्रिंट अवेलेबल नहीं है। तो मैं एक छोटा सा प्रयत्न ये भी कर रहा हूँ कि भाई हम तो होंगे नहीं होंगे कभी सौ साल के बाद, तो कौन होगा इस ज़माने में। लेकिन ये जो किताबें जैसे सौ साल पहले की भी मेरे पास आई, तो ये सब किसी को अगर कुछ उसमें से झांकना है तो ये शबरी के बेर है, ये मैंने चूज करके रखे हुए हैं।
<laughs>
आपको कम से कम वो चॉइस का मामला निकल गया उसमें से, एक स्टेप मैंने निकाल दिया। आप सौ साल बाद आओ, पचास साल बाद आओ, तो इसका मैं, मैं सोच रहा हूँ अभी मामला ये है कि, कि जमीन मकान का मामला डिफरेंट होता है और किताब इकट्ठा करने का मामला डिफरेंट होता है। तो मैं सोच रहा हूँ कि कभी कभार इसके एक अच्छी सी लाइब्रेरी बना दूँ,
राइट।
मेरा तो उपयोग हो ही, लेकिन ये फ्यूचर जनरेशन के लिए कि भाई ये मेरा मेरा टेस्टेड कलेक्शन है, ये मैंने हैंड पिक किया हुआ है। सपोज मैं पढ़ नहीं पाया इसको, लेकिन मैंने पन्ने उलट के जब सिलेक्ट किया कि ये किताब मैं खरीदूंगा, तो कुछ तो देख के किया होगा ना, ऐसे ही मैं रख के मैं डेकोरेशन पीस की तरह नहीं लिया।
एक चॉइस, आपका टेस्ट भी उसमें होगा, आपकी जो एक पसंद और आपका जो टेस्ट है वो भी उसमें होगा।
एक चॉइस है कि भाई हाँ
जो इतना सारा कई बार टेस्ट भी जो एक एक नॉलेज आ जाने के बाद में टेस्ट भी इवॉल्व होता है, तो वो जो आपका इतना सारा पढ़ाई का लिखाई का जो टेस्ट है तो वो भी उसमें आएगा। तो जैसे हमारे कई फ्रेंड्स रहते हैं जिनको आ, तो हमारे एक फ्रेंड हैं जिनको मूवीज़ का बड़ा शौक है, मतलब बहुत डेप्थ में देखते हैं और एनालिसिस करते हैं, क्रिटिक भी लिखते हैं, रिव्यू भी लिखते हैं। तो वो कई बार जब सजेस्ट करते हैं मूवी तो मतलब देखने देखने जाते हैं हम लोग, क्योंकि उनका जो टेस्ट है और वो जो उन्होंने समझ ली है, तो उनका जो रिकमेंडेशन आ रहा है, मतलब कि एक काफ़ी सारा आपका काम बच गया है, सर्च करने का काफ़ी सारा काम बच गया है।
बिल्कुल बिल्कुल, I fully agree with that.
तो that's a good thing I think.
तो मैं काफ़ी बार यंग बच्चों को कहता हूँ कि अपनी अपनी ओरिजिनल वॉइस फाइंड कीजिए। जैसे कि ऑस्कर वाइल्ड ने कहा था be original, everyone else is taken, be original, आपको खुद ही बनना पड़ेगा। एक छोटी सी यहूदी कहानी है, बहुत छोटी सी, कि एक अकीबा करके एक साधक था और अपने गुरु के पास रोता हुआ गया कि भाई मुझे मोजिस, मोजिस सबसे बड़े गुरु यहूदी में तालमुद का पूरा ग्रंथ है यहूदी परंपरा में, और जो निकले थे इजिप्ट में से मोजिस, और उसने फिर ये जू वाला पूरा सेक्ट क्रिएट किया।
Yep.
तो मोजिस मैं नहीं बन पाया, मैं आया था इस मठ में इसलिए कि मुझे मोजिस होना है, मुझे कृष्ण होना है, और मैं आया था कृष्ण तो बन नहीं पाया। तो गुरुजी ने उसके सामने देख के कहा कि भाई तुम जब ऊपर जाओगे तो तुम्हें भगवान ये नहीं पूछेगा कि तुम मोजिस क्यों नहीं हुए, क्योंकि मोजिस तो उन्होंने बना दिए पहले। भगवान तुम्हें ये पूछेंगे कि तुम अकीबा क्यों नहीं हुए, तुम तुम क्यों नहीं हुए।
यानी you have to explore your own uniqueness, that is very important, right?
Absolutely, तभी आपकी वो छाप छूटेगी ना, जो आपने कहा कि भाई एक उनका एक डिस्टिंक्ट टेस्ट होगा आपके दोस्त का मूवी के बारे में, म्यूजिक के बारे में, तो आप कह सकोगे कि ये इनका, जैसे हम कहते हैं ना शेफ स्पेशल, खाने के लिए जाते हैं, ये कि ये शेफ ना अपने तरीके से ये डिजाइन किया हुआ है, तो ये उसका स्वाद है। और शेफ स्पेशल तक जाने की जरूरत नहीं है। हमारे यहाँ चटनियाँ ऐसी होती थी, दाल ऐसी होती थी कि हम कहते थे कि इनके इनके हाथ का कि ये क्या होता था उसमें, तो हम कहते थे कि उनका हाथ ऐसा है ना,
कि हाथ में कुछ मैजिक है।
हाँ ये मैजिक हाथ मानी आपकी ओरिजिनलिटी।
यस,
तो मैं ये कहता हूँ कि भाई मेरा मामला डिफरेंट है। मैं ये कहता हूँ कि भाई नहीं, ये ये एक गोंडल में जो बड़ा हुआ है वहाँ पे एक भजिया मिलता है, उसका एक डिफरेंट स्वाद है। अहमदाबाद में कहीं पे मिलता है दाल वड़ा, उसका हाँ वो डिफरेंट है, वो अपने अपना स्वाद है।
फेमस है वो काफ़ी।
उसकी फ्रेंचाइजी आप नहीं ले पाओगे, उसका मॉडल आप हर जगह पे नहीं क्रिएट कर पाओगे।
जो बुक्स हैं जैसे news, media, so many things, आज एक माइंडसेट को, सोसाइटी के माइंडसेट को, उसके वैल्यू सिस्टम को शेप करने में एक बहुत बड़ा रोल अदा करती हैं। सो बुक्स का कितना रोल रह गया है आज भी, कि कितना रोल है स्पेशली जो ये सेल्फ डेवलपमेंट की बुक्स हैं या स्टोरी टेलिंग्स हैं, इनके ज़रिए कैसे हम एक सोसाइटी के माइंडसेट को या वैल्यू सिस्टम को शेप कर सकते हैं?
जैसे मैंने खुद बताया ना कि भाई डिजिटल का मैं कोई विरोधी नहीं हूँ, मैं तो स्वागत करता हूँ, मैं तो क्रिटिसिज्म ही नहीं करता, दोनों को कंपेयर भी नहीं करता। मैं कहता हूँ कि ये ओल्ड स्कूल वाला मामला है, ये न्यू स्कूल वाला मामला है, सिंपल। लेकिन मैं ये मानता हूँ कि अगर आप पढ़ोगे ही नहीं तो आप इंसान के तरीके से जो इवोल्यूशन आपका अब तक हुआ वो इवोल्यूशन को गंवा दोगे ग्रेजुअली। जैसे मेरी हाइट है फाइव सेवन, तो मेरी वहाँ पे फाइव सेवन पे मैं अटक गया, तो ये मेरी लिमिटेशन वहाँ पे आ गई। उससे अगर मुझे ऊंचा उठना है तो मैं क्या करूँगा, सीढ़ी लेके आऊँगा,
राइट,
ओके, या किसी को कहूँगा कि भाई मुझे लिफ्ट से पहुँचा दो वो, तो मैं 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 हूँ फाइव सेवन, मैं पहुँच सकता हूँ वो काफ़ी ऊपर, एम्पायर स्टेट बिल्डिंग के ऊपर जा सकता हूँ, बुर्ज खलीफा के ऊपर जा सकता हूँ, लेकिन वाया एलिवेटर।
ट्रू।
तो हाइट बढ़ाने के लिए मुझे मदद लेनी पड़ेगी मेरे लिमिटेशन के बाद। तो ब्रेन का भी लिमिटेशन होता है। हमारे हमारे घर में कपबोर्ड होता है, हम सब कुछ उसमें रख दे फिर तो भर जाएगा, तो फिर या तो आपको दूसरा कपबोर्ड लेना पड़ेगा या तो चीज़ें खाली करनी पड़ेगी। तो वो अपग्रेडेशन कहाँ से आएगा, ऊंचाई कहाँ से बढ़ाओगे? वहाँ से बढ़ाओगे कि आप दूसरों के माइंडसेट को पढ़ो। तो एक किताब मानी किसी ने, फिक्शन भी हो अगर, कहानी भी हो, किसी ने दो तीन साल अपने खर्च करके कुछ अच्छी कहानी लिखी, तो उसका माइंड उसमें आया, उसका जीवन उसमें आया, उसका रिफ्लेक्शन ऑफ लाइफ उसमें आया, उसकी थॉट प्रोसेस उसमें आई। आपको वो सीढ़ी मिल गई रेडीमेड, आपने तीन घंटे में पढ़ ली ना, उसने तीन साल लगाए उसमें,
जो तीन साल लगाए लिखने में और न जाने कितने सालों का उसका अनुभव होगा, आपको तुरंत मिल गया। जो यस, तो कई लोग जो कहते हैं कि हर चीज़ खुद के एक्सपीरियंस से सीखो, लेकिन ये भी है कि हम कितना एक्सपीरियंस ले सकते हैं वो तो लिमिटेड है लाइफ के अंदर, तो क्यों ना बहुत सारे लोगों ने जो ऑलरेडी एक्सपीरियंस ले लिया है जो आपसे बिल्कुल अलग हो सकता है, तो क्यों ना उससे सीख लिया जाए और और ग्रो कर लिया जाए।
तुरंत तो रेडी मिल गए आपको। एक बात मैं उसमें जोड़ना चाहता हूँ, आज जो मीडिया चल रहा है और लोगों को लग रहा है कि everything is on mobile, on camera, on visual and audio presentation.
जी।
हम जिनको पहचानते नहीं ऐसे लोगों को भी डाउनलोड करके रखते हैं कि भाई ये सुनते हैं, ये सुनते हैं, ये सुनते हैं। मैं इतना ही कहना चाहता हूँ उसमें कि भाई कहीं पे तो थॉट प्रोसेस वाला मामला आएगा। आपने एक बड़ी फिल्म बनानी है, आपको एक बड़ी सीरियल बनानी है, वेब सीरीज बनानी है, तो कोई तो लिखेगा ना, फिर आप एक्टिंग करोगे, फिर डायरेक्शन करोगे, फिर सेट डिजाइनिंग होगा, फिर म्यूजिक आएगा। पहले तो आप पूछोगे ना कि कहानी क्या है, कैरेक्टर क्या है, Someone has to write, someone has to create a thought, that's a magic. ये बेस ये है, इसलिए किताबों को जिंदा रहना चाहिए।
सो जय जी, आपने काफ़ी सारी चीज़ें उपनिषद, वेद और बहुत सारी चीज़ें आपने पढ़ी हैं, तो कई लोग एक कन्फ्यूजन में रहते हैं कि रिलीजन और Spirituality, इन दोनों का डिफरेंस कई लोगों को नहीं पता होता है कि कई लोग इन दोनों को ही सेम समझते हैं। तो what is your view on this? What is your perspective? How do you see religion and spirituality? What is the difference and how people can gain clarity on this?
थोड़ा बहुत जो मैं समझाऊं उसके हिसाब से मैं कहूं कि रिलीजन में रिचुअल ज़्यादा है, इसलिए तो स्पिरिचुअल शब्द ही अलग है। हमारे यहाँ शब्द है अध्यात्म, धर्म और अध्यात्म। तो धर्म मानी एक, एक सिस्टम है, धर्म सिस्टम है। इसलिए हमारे पुराने ग्रंथों में महाभारत और सब में आप देख लीजिए, धर्म का प्रयोग ऐसे रिलीजियस, जो आज के रिलीजियस कॉन्टेक्स्ट है कि पूजा पाठ करना है, व्रत उपवास करना है, उसके कॉन्टेक्स्ट में नहीं है। विदुर भी धर्म की बात करते हैं, भीष्म भी धर्म की बात करते हैं, युधिष्ठिर धर्म की, कृष्ण करते हैं, तो वो धर्म मानी सिस्टम। तो ये धर्म का मामला जो हमारे यहाँ हुआ और पूरी दुनिया में हुआ, जिसको रिलीजन हम कहते हैं, उसमें दो तरीके के ट्रुथ मिक्स हुए, एक ज्योग्राफिकल ट्रुथ और एक spiritual truth. Spiritual truth individually हो सकता, अध्यात्म की खोज समूह में नहीं हो सकती। बुद्धत्व आपको अकेले में भी मिलेगा, महावीर अकेले ही हो जाओगे। मोहम्मद पैगंबर को जो संदेश सुनाई दिया, आवाजें सुनाई दी, या जीसस को जो गिरी प्रवचन वो सुनाई दिया, वो अकेले में सुनाई दिया, फिर वो लोगों के बीच गए। गुरु नानक देव या किसी भी आप स्पिरिचुअल जो आप प्रीचर कह दो, पैगंबर कह दो, अवतार कह दो, तो वो अपने आप में वो, वो इंडिविजुअल थे। ये अध्यात्म का जो अवेकनिंग एक शब्द है हमारे यहाँ, जागरण, कि आपके भीतर से जागरण होता है, बाहर किसी को खोज। काफी सारे लोगों ने कबीर जी और सबके कभी जिन खोजा तिन पाया, अपने माही टटोल, काफी सारे है हमारे गुजराती में भी है, भीतर नो भेरू। सो ये क्या है कि भाई आपके अंदर आपको झांकना है, और आपके अंदर झांकने की यात्रा आप ही कर सकते हो, माँ बाप भी नहीं कर सकते, पत्नी पति भी नहीं कर सकते, आपको ही करना। ये होगा अध्यात्म। तो अध्यात्म इंडिविजुअलिस्टिक है, रिलीजन ग्रुप है, कम्युनिटी बेस, सिस्टम बेस है, क्योंकि ट्राइब जिसके आपके इनर वेलनेस ट्राइब है तो उसकी ट्राइब क्रिएट करनी पड़ती है।
Community base है,
तो जहां पे आप सिस्टम बनाओगे वहां पे रूल आएंगे,
कमांडमेंट्स आएंगे, राइट।
कमांडमेंट्स आएंगे, या स्ट्रक्चर आएगा, यूनिफॉर्म आएगा, आइडेंटिटी आएगी, सिंबल्स आएंगे। फिर वो जैसे संघर्ष का मामला वहां से शुरू होता है, और किसी ने कहा कि मुझे इतना पसंद है लेकिन इतना पसंद नहीं है, तो वो बुद्ध में भी हुआ, हिंदू में भी हुआ, इस्लाम में, जैन में, सब में। ये श्वेतांबर हुए, ये दिगंबर हुए, ये महायान हुआ, ये हिनयान हुआ, ये शिया हुए, ये सुन्नी हुए,
तो डाइवर्सिटी उसमें भी आ गई
आ गई कि भाई इतना मैं लूंगा इसमें से।
According to the convenience, convenience के हिसाब से सेक्ट क्रिएट होते जाते हैं।
ट्रू। तो सेक्ट में भी इंडिविजुअल वाला मामला आता है कि किसी ने कहा कि भाई मुझे आज शाम को ऐसा लगा कि मेरे भीतर की आवाज़ ये कह रही है, फिर लोग उनको फॉलो करने लगे कि इनके पास कुछ सच है और हमें इनके पीछे पीछे चलना चाहिए। तो ये जो सत्य की खोज जिसको हम कहते हैं, दर्शन, हमारे यहाँ एक शब्द है दर्शन, हम दार्शनिक कहते हैं। तो दर्शन मानी विजन, आपने कुछ देखा, सिर्फ पढ़ने से नहीं आता। पढ़ने से आप चारों वेद के पंडित हो जाओगे, महापंडित हो जाओगे, लेकिन दार्शनिक हो, नहीं होगे। दार्शनिक तो ऐसे आदमी हुए हैं हमारे यहाँ के जो मुफलिस है, जिसने कुछ पढ़ा ही नहीं, अनपढ़ लोग भी हुए हैं हमारे यहाँ जो दार्शनिक हुए, जिसको कभी देखा नहीं कि उपनिषद कैसे है।
तो इसमें एक मुझे अच्छा एग्जाम्पल याद आ रहा है कि फ़िलोसफी में जो थिंकर्स हैं वो दो प्रकार के बताए जाते हैं कि एक थिंकर होता है जो स्पेशली जो साइंटिफिक थिंकिंग है वो हनी बी की तरह होता है कि बी की तरह जो इनपुट्स लेता है, बाहर से इनपुट उसको लेते हैं, जैसे अलग-अलग जगहों से पढ़ के रिसर्च करके, तो वो अलग-अलग फ्लावर्स में से इनपुट लेकर के आती है बी और फिर उसको अंदर प्रोसेस करती है, प्रोसेस करके उससे हनी प्रोड्यूस करके देती है। और जो कई, जैसे आपने कहा कि कई ऐसे फिलोसोफर होते हैं जो इंट्यूटिव होते हैं, यानी बाहर से कोई इनपुट नहीं ले रहे हैं, वो मकड़ी की तरह होते हैं कि मकड़ी अपने अंदर ही प्रोड्यूस कर रही है, उसी से ही जाला बना रही है, यानी कि दोनों कॉज वही है कि एक एक मटेरियल भी वही प्रोड्यूस कर रही है और जाला भी वही बना रही है। तो कई थिंकर्स जो मेरे ख्याल से जो स्पिरिचुअल थिंकिंग में या फिलोसफी में है कि हम इनपुट भी अंदर से ही निकाल रहे हैं, तो वो शायद वो इनपुट किसी अवेकनिंग से ही आ रहा हो या
और, और जैसे आपने बताया कि जो हनीबी वाला मामला है वो रेशनल हो गया, जो साइंटिफिक लॉजिक कि भाई स्टेप बाय स्टेप आप जाओ, कोज देखो, इफेक्ट देखो, फिर एनालिसिस करो, फिर इसके राइट और रॉन्ग चेक करो, और फिर आप उसको थियरी बना के भेज दो। पहले प्रैक्टिकल में से आप क्वेश्चन करते जाओ। तो ये साइंस ऐसे डेवलप हुआ। और हमारे यहाँ जो डेवलप हुआ जिसको दार्शनिक हम कहते हैं, दृष्टा ऋषि, तो वो जैसे एक हमारी गुजराती में एक भजन है, बिजली ने चमकारे मोतीड़ा परो पानबाई, मानी जैसे बिजली चमकती है तो in a fraction of second आपको सामने क्या है दिखाई देगा। आप अंधेरे में खड़े हैं, बारिश हो रही है, तूफान है, आपको पता ही नहीं, पूरा काला अंधकार है आपके सामने। एक कड़ाका हुआ बिजली का, आपको पता चल गया कि रास्ता यहाँ से जा रहा है, वहाँ पे पहाड़ है, वहाँ पे नदी है, ऐसे चलूंगा तो वहाँ पहुंच जाऊंगा, फिर अंधेरा हो गया वापस। लेकिन because you have seen in a light for a fraction of second, तो आप उस पाथ में चल जाओगे।
that's a flash, that flash of flash of insight.
तो इसीलिए दृष्टा कहा गया कि आप कुछ देखते हो, पढ़ने वाला मामला नहीं है।
यस, तो, तो अध्यात्म में ज़्यादा देखने वाला मामला है, रिलीजन में ज़्यादा पढ़ने वाला मामला है।
ये देखने वाला मामला, पढ़ने वाला मामला है। जो रिलीजन को आप देखिए, आप डिस्कोर्स होते हैं, उसके फिक्स ग्रंथ भी होते हैं। अध्यात्म किसी एक ग्रंथ का मोहताज नहीं है Spirituality, क्योंकि आपकी अवेकनिंग किसी भी तरीके से हो सकती है, किसी की संगीत से हो सकती है। भारत ने तो ये बड़ा अच्छा काम किया कि अध्यात्म को किसी एक खाने में रखा ही नहीं, किसी एक बॉक्स में रखा ही नहीं। किसी के पास भी आ सकता है, किसी भी तरीके से आ सकता है। प्यार करते हुए भी आप अध्यात्म की ओर जा सकते हो, तपस्या करते हुए भी जा सकते हो। जिन्होंने कभी शादी ब्याह किया नहीं वो भी आध्यात्मिक हो गए, जिन्होंने शादी ब्याह तो क्या पूरे उत्सव किया जीवन में वो भी आध्यात्मिक हो गए। हमारे यहाँ तो काफी सारे एग्जाम्पल है वो जो कॉन्ट्राडिक्टरी है। तो यही तो कलर्स है ना जीवन के, कि भाई रिलीजन में मैंने आपको एक चीज बताई थी कि भौगोलिक सत्य। तो भौगोलिक सत्य क्या होता है कि जहां पे आपका रिलीजन डेवलप हुआ उसकी आदतें उसमें आ जाती है। जैसे आप इस्लाम को क्लोजली फॉलो करो तो उसके काफ़ी सारे रिचुअल ऐसे हैं जिसको Spirituality नहीं है लेकिन ज्योग्राफिकल है, बिकॉज वो अरब की रेत में पैदा हुआ। तो आप देखिए, स्त्रियों को तो ढके हुए कपड़े पहनने का बुर्का है, पुरुषों को भी वैसे ही कपड़े हैं। वो जो ओरिजिनल अरब का आप वस्त्र देखेंगे, आइडेंटिफिकेशन फॉर जेंडर, एक ब्लैक है एक व्हाइट है। देखिए आप किसी भी शेख के कपड़े उठा के देख लीजिए, वो भी पूरे ढके हुए ही मिलेंगे, क्योंकि रेत उठती है ना, गर्मी में रेत आती है आपके ऊपर, आप आप हाफ स्लीव पहन के नहीं बैठ सकते। आप जितना कवर हो गए उतना प्रोटेक्ट हो गए। रेगिस्तान में कोई दीवार तो थी नहीं उस जमाने में।
यानी ज्योग्राफी का एक बहुत बड़ा इम्पैक्ट है, रिचुअल्स कैसे इवॉल्व होते हैं, किस ज्योग्राफी में वो रहे हैं, वो इवोल्यूशन में बड़ा मदद करते हैं।
बिल्कुल, तो अपने अपने स्वर्ग की कल्पना ही ऐसे होती है। अलग अलग धर्मों ने अलग अलग स्वर्ग बनाए, आप देखिए।
राइट,
तो एक स्वर्ग जैसे किसी धर्म का होता है उसमें काफ़ी सारी वानगियाँ होती है, मिष्टान होते हैं, काफ़ी सारा परोसा जाता है, सब घी दूध की नदियाँ बहती है।
यस। <laughs>
तो उनको ये जो भाता है वो अपने हिसाब से, कहीं पे फव्वारे लगते हैं और पानी बहता है, कहीं पे अप्सराएं नृत्य कर रही है, सबने अपने अपने स्वर्ग बनाए।
तो इसमें अप्सराओं वालों में मैं कई बार कई बार मैं ये सोचता हूँ कि आ, कई हेवन जो डिस्क्रिप्शन है जिसमें कि अप्सराएं नाच रही होंगी और ये होगा, तो मुझे लगता है कि जिसने भी आइडिया बनाया वो मेल ही होगा, क्योंकि फीमेल का हेवन तो किसी ने नहीं बताया कि
<laughs> बिल्कुल, आप फीमेल का इवेंट तो नहीं बनाया। Yes, very true, it's a valid point.
<laughs> Yes, तो ज़्यादातर अप्सराओं की बात की गई है, यानी कि anybody who conceived this idea must be a male.
या बस भी ये मेल है, और उसको ऐसा भी हो सकता है कि उसने यहाँ पे जो नहीं को पाया वो उसने सोच लिया कि बाद में मिल जाएगा।
<laughs>
So it's a kind of anti depression therapy for him कि भाई उसने ये सोचा कि यहाँ पे तो कुछ मिला नहीं मुझे, अब मरने के बाद मिल जाएगा।
सो इसमें एक पॉइंट और आ जाता है जय जी कि कई बार मैं देखता हूँ कि मैं थोड़ा विलेज कल्चर से भी आता हूँ, तो कई बार रिचुअल्स मैंने देखा है कि लोग आउट ऑफ लव नहीं करते हैं, कई बार आउट ऑफ फियर रिचुअल कर रहे होते हैं। So what is your take on that कि कई बार मैं देखता हूँ कि सपोज घर में किसी ने फास्ट करना है और वो फास्ट अगर मिस हो गया, so they become very anxious and fearful about it कि कुछ बुरा हो सकता है, तो कुछ ऐसा हो सकता है। तो what is your take on this कि क्या फियर फाउंडेशन रहना चाहिए या फिर एक एक लव और एक कनेक्टेडनेस फाउंडेशन में रहनी चाहिए?
नहीं, I am very clear about it, please. Love का ही फाउंडेशन होना चाहिए और हमारे भारत में सालों से यही बात कही गई है। फिर बाद में उस अलग अलग धर्म यहाँ पे भी आए और उसका इंटरेक्शन हुआ और बाद में ये फियर साइकोसिस हमारे यहाँ आ गया। काफ़ी सारी परंपराएं आप देख लीजिए, पहले भारत में थी ही नहीं। आप पुराने शिल्प देखेंगे, संस्कृत का साहित्य पढ़ेंगे, उसमें जिक्र ही नहीं मिलेगा ऐसा कुछ। पुराण के जो साहित्य है वो पिछले 2000 सालों में लिखे गए, वो तो मैं उपनिषद और वेद उससे पुराने हैं।
ओके।
काफ़ी सारे हमारे स्थापत्य और शिल्प है जो जो बच गए, जो नहीं बचे वो तो हम देख ही नहीं पाए, लेकिन जो बच गए हजार साल पुराने वो आप देख लीजिए, वो डिफरेंट है। उसमें ऐसा कहीं यही करना है यही नहीं करना है ऐसा कुछ है ही नहीं। उसमें आप, आप रामायण या महाभारत भी उठा के देख लीजिए। तो एसेंशियली मैं तो काफ़ी बार बोल चुका हूँ कि भाई आप इस तरीके से भी देख सकते हो कि Ramayana is an adventure story, it's a story of fellowship. एक प्रिंस है जो अपने महल में रह सकता था, वो जंगल में जाके वनवासियों के साथ कनेक्ट होता है, वो उसकी टीम बिल्डिंग करता है। ये भी एक एंगल है रामायण का, फेलोशिप एंगल। एक एडवेंचर एंगल है कि भाई समथिंग अननोन में आप प्रवेश कर रहे हैं, पता नहीं कि क्या होने वाला है, और अननोन का एक एडवेंचर हीरो जो जर्नी करके बाहर आता है,
उस अनसर्टेनिटी को एक्सेप्ट कर रहा है वो।
जो हीरो की बेसिक डेफिनेशन है कि हु इज हीरो, जो अननोन को जो साहस करने के लिए निकले, जिसकी जर्नी करेज की वजह से पूरी, वो सिंदबाद हो, हातिम ताई हो, हैरी पॉटर हो, किसी भी हीरो की डेफिनेशन आप देख लीजिए। तो ये रामायण में भी है और it's a love story as well. पूरी फाइट है, ये तो बड़ी पुरानी बात है और बड़ी जानी पहचानी बात है कि भाई ये कोई अयोध्या के झंडा परचम लहराने के लिए तो नहीं गए थे वो।
लव स्टोरी भी है,
मेरी पत्नी है आपके पास और ये मुझे प्रेम करती है, मैं उसको लेने के लिए आ रहा हूँ।
राइट।
सीता ने भी वही कहा रावण को कि भाई मैं आपको प्रेम ही नहीं करती, मैं मुझे कोई यहाँ पे लंका में सोने में कोई रस ही नहीं है, मेरे तो पति राम है। और उन दोनों का जो विवाह भी हुआ है वो प्रेम से हुआ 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 है। ऐसा नहीं है कि भाई जनक राजा ने दशरथ को मिलकर कहा कि भाई मेरी एक बेटी है, आप अपने राजकुमार को इसके साथ ब्याह दो। तो ये हमारा, मैं तो अपनी फाउंडेशन की बात कर रहा हूँ, भारत के फाउंडेशन की। तो बाद में कुछ ऐसे आगे तत्व जिसमें आपने बताया वो फियर, परंपराएं, ये करोगे वो करोगे, कमांडमेंट वाला मामला हिंदुस्तान में तो था ही नहीं।
क्योंकि एक ग्रंथ नहीं है, एक ईश्वर नहीं है, एक गुरु नहीं है। ओपन सोर्स एंड्रॉइड है, मैं अपने हिसाब से ये कहता हूँ, ये एप्पल नहीं है।
<laughs>
एप्पल पे आपको सब कुछ ट्यून करना पड़ेगा, पहले सिंक करना पड़ेगा।
इवन गॉड्स में भी कितनी फ्रीडम यहाँ पे है, मतलब कि कि पेड़ में भी गॉड देख रहे हैं, गाय में भी देखा जा रहा है, पत्थर में भी देखा जा रहा है।
देहात में बड़े हुए, मैं भी छोटे गांव में मैंने देखा कि भाई एक पत्थर होते हैं तो ये अच्छा वाला पत्थर है, उसमें सिंदूर विंदूर लगा दो और एक श्रीफल नारियल वहाँ पे सामने रख दो, धूप दीप कर दो, तो लोग वो को उसमें हनुमान जी देखने लगेंगे। तो आस्था इंपॉर्टेंट है।
कन्विक्शन, यस।
यस, आस्था। और आस्था आपको अभय देती है, भय देती है वो आस्था है ही नहीं, मैं तो ये मानता हूँ।
फिर वो आई थिंक वो ब्लाइंड फेथ हो जाती है, कन्विक्शन नहीं होता कहीं ना कहीं, क्योंकि
बिल्कुल, जहां पे डर गए वहां आस्था कैसी हो गई। अगर मैं आस्थावान हूं, अगर मैं सच्चे तरीके में जिसको हम धार्मिक माना जाए ऐसे हूं, तो मुझे कोई चिन्ह बताने की जरूरत नहीं है। ये तो ठीक मेरा ईगो हो गया, ये तो मेरा ईगो है कि देखो ये देखो मैंने मैंने ये त्रिपुंड कैसे किया है, या मैंने हाथ में ये क्या पहना है, या मैंने वस्त्र कैसे पहने हैं, ये तो सिंबल हो गए। सिंबल इज ईगो. चाहे मैं टी शर्ट भी पहनूं और उसके ऊपर माइकल जैक्सन है, तो ये मैंने बताया ना दुनिया को कि माइकल जैक्सन मुझे बड़ा पसंद है, देखो मेरा टी शर्ट। तो हमारे यहाँ तो बड़ी इंटरेस्टिंग बात है कि भाई हमारे यहाँ ऐसे भेद कहीं से बताया ही नहीं। अब पुराने साहित्य को हम पढ़ते नहीं, हम उसके बारे में पढ़ते, वो नहीं पढ़ते, ओरिजिनल सोर्स नहीं पढ़ते।
ओरिजिनल सोर्स नहीं है,
तो वहां पे यहाँ तक बात की, पूरी भगवत गीता सुनाने के बाद कृष्ण ने कह दिया कि यथेच्छसि तथा कुरु, आपको जो अच्छा लगे वो ले लो और बाकी का छोड़ दो। ये कोई कंपल्सन नहीं है कि आप सब कुछ ले लो।
पूरी ओपन कल्चर है।
लोग सवाल नहीं पूछते, हमारे यहाँ तो सवाल जवाब से ही शास्त्र बने।
क्वेश्चनिंग तो हमेशा से रही है।
नचिकेता यम के पास जाके पूछता है, वहां से तो कठोपनिषद आया। तो हमारी पूरी परंपरा ही डिफरेंट है, उसमें फियर वाला मामला नहीं है, उसमें जिसको हम सेट ट्रेडिशन कहते हैं उसका मामला नहीं है। You can change it. Prahlad ने अपने पिता को बोल दिया मैं ये नहीं करूंगा, आप पिताजी है लेकिन आप गलत हो।
ये जो डर और ये कहीं ना कहीं ट्रांसफ़र करते समय मेरे ख्याल से मैं भी जो टीचिंग्स हमें मिली, शायद पेरेंट्स से मिली, उन्होंने शायद पूरा नहीं समझा, तो शायद इस वजह से ये डर की जो प्रोसेस है वो कहीं ना कहीं आ गई। सो बट आई बिलीव जैसा आपने कहा तो एक वैलिडेशन भी उस पर आ गया कि that love should be the foundation instead of fear based, because
देखिए फियर से ये भगवत गीता में भी है और ये स्टार वॉर्स में भी। आपको एक डायलॉग है योद्धो करके जो कैरेक्टर है स्टार वॉर्स में, उसका बड़ा इंटरेस्टिंग डायलॉग है कि भाई fear leads to anger, anger leads to hate, hate leads to suffering.
जी।
यही श्लोक भगवत गीता में भी है। थोड़े तो वर्ड ऐसे वैसे हो सकते हैं लेकिन मर्म यही है, क्रोध से बस मूठ हो जाते हो आप, ऐसा एक श्लोक है। ओके, क्योंकि मैं अभी सलीम खान साहब है, सलमान खान के फादर, तो उनसे बात कर रहा था, तो उन्होंने एक अच्छी बात बताई कि परमानेंट फीवर किसी को रहता नहीं, परमानेंट फीवर रहे तो आदमी मर जाएगा। आपका नॉर्मल रूम टेम्परेचर है तभी आप जिंदा रह सकते हो, परमानेंट आप हॉट नहीं हो सकते।
102, 103 पे नहीं जिंदा रहोगे परमानेंटली, थोड़े दिन रह सकोगे। तो एंगर ऐसा मोड है, फियर ऐसा मोड है जो परमानेंट नहीं है, गॉड गिवन है। हम ऐसा कह सकते हैं कि हमारे अंदर फियर भगवान ने डाला, क्योंकि सर्वाइवल के लिए डाला। आपको पता चलता है कि यहाँ पे तो एक शेर आ रहा है, वाघ मुझे खा जाएगा। जो लाइफ ऑफ पाई में भी अच्छी तरीके से बताया है कि भाई माता ये कहती है कि विष्णु को याद करो और श्रद्धावान अभय हो जाओ, और पिता ये कहते हैं कि हाँ अभय तो हो जाओ लेकिन ये वाघ है वो तुम्हें खा जाएगा, तो उसको कंट्रोल करना भी सीख लो।
जी। हाँ। ट्रू।
तो ये फियर आपको बचाता है।
जी।
एंग्जाइटी जो क्यों आती है? क्योंकि एंग्जाइटी आपको प्रिपेयर करती है भागने के लिए, दौड़ने के लिए। तो ये सब गॉड गिवन है, लेकिन परमानेंट जो अवस्था है, आप प्यार में परमानेंट रह पाओगे, मुस्कुराहट में परमानेंट रह पाओगे। सी ये कुदरत की मैं तो बात कर रहा हूँ, भगवान की तो बात ही नहीं कर रहा हूँ। नेचर ने जो डिफाइन किया, पूरी रैशनल बात है ये तो। तो आप अब मैं जैसे मैंने आपके ऊपर क्रोध किया, तो मैं क्रोध मैंने कहा ये है वो है, मैं बोल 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 के फिर मैं थक जाऊंगा बोल बोल के, तो फिर मैं ये ये जैसे ये तोड़ दूंगा, इसको, इसको उठा के फेंक दूंगा, ये करूंगा वो करूंगा, फिर कब तक करूंगा?
रिसर्चेज ये बताती हैं कि एक इमोशनल स्टेट एक बेल कर्व को फॉलो करती है। It it rises, it reaches its peaks and it subside. और लगभग फोर मिनट से ट्वेल्व मिनट टाइप का समय लगता है एक पूरी एक साइकिल को रन करने में। उसके बाद तो फिर हम सिर्फ रिपीटेड मेमोरी चला रहे होते हैं,
क्योंकि हम पकड़ के बैठे हुए हैं कि ये देखो इसके ऊपर मुझे बड़ा गुस्सा आया, गुस्सा तो अंदर से निकल गया है, वो तो मोमेंट खत्म हो गया, लेकिन मैं पकड़ के बैठा हूं अपने ईगो की वजह से कि नहीं। तो इसीलिए हमारे भारत के सब शास्त्रों ने कहा कि पहले अहंकार को नष्ट करो। सब प्रॉब्लम का जो मूल है वो अहंकार है। ये गॉड गिवन नहीं है, फियर गॉड गिवन है, वो नेचुरल है, ईगो इज नॉट नेचुरल. सजीव सृष्टि में भय है, सजीव सृष्टि में प्यार भी है, लेकिन सजीव सृष्टि में अहंकार नहीं है। सिर्फ इंसानों के पास अहंकार है, हाथी के पास नहीं है, गरुड़ के पास नहीं है। तो हमारा देखिए, आप पूरा भारत के स्क्रिप्चर्स देख लो तो उसमें जो सबसे बड़ा विलन है वो रावण नहीं है, सबसे बड़ा विलन दुर्योधन नहीं है, सबसे बड़ा विलन अहंकार है,
because ultimately this is what, इसी ने रावण जैसे नॉलेज भी थी उसमें, लेकिन जस्ट सारा सारे बाकी के गुण खत्म कर दिए इस एक अवगुण ने, बाकी सब गुण खत्म कर दिए।
क्योंकि ये मैन मेड है ना, ये नेचर्स मेड नहीं है। तो हमारे यहाँ ये लव वाला मामला इसलिए आया, जो हमारे यहाँ तो प्रीचिंग की गई, काफी सारे संतों ने भी, मध्य युग के जो संत आए, जैसे मीराबाई है, जैसे कबीर है, जैसे चैतन्य महाप्रभु है, काफी सारे आप देख सकते हो, अलग अलग विद्यापति जी है, अलग अलग भाषाओं के अलग अलग कवि। अब वो साथ में तो एक स्कूल में पढ़े नहीं, नरसिंह मेहता है, ये सब ऐसा तो नहीं है कि एक स्कूल में एक ही क्लास के स्टूडेंट है तो ये सब एक से ऐसा सोचने लगे। तो सबने क्यों कहा ढाई अक्षर प्रेम के पढ़े सो पंडित होई, प्रेम रस पाने तू मोरना पिछदर, इट्स डिफरेंट एनालॉजी। लेकिन सब प्यार के ऊपर क्यों आके बैठ जाते हैं? हमारे मोरारी बापूजी है, मैं उनको बड़ा चाहता हूँ, क्योंकि वो कभी किसी भी बंधन की बात नहीं करते, किसी को कोई वो शिष्य बनाने की बात भी नहीं करते, वो सिर्फ बांटने की बात करते हैं।
बहुत सही है, यस,
तो मैं वो, वो उनके पास भी सीखा, तो वो भी हँसते हँसते कहते हैं कि भाई मैं तो प्रेम धारा का, विचारधारा का आदमी नहीं हूँ, प्रेम धारा का आदमी।
क्या बात है, मतलब।
तो मैं स्वीकार करता हूँ। मैं मेरे पास कोई, जैसे एक उन्होंने कथा की थी मानस गणी का, बड़ा विवाद भी हुआ, लोगों को अच्छा भी नहीं लगा। तो उन्होंने कहा कि मैं तो स्वीकारक आदमी हूँ, मैं अगर साधु अपने आप को मानता हूँ तो साधु को तो भेद करने का अधिकार है ही नहीं हमारे भारत में। साधु के लिए ये सज्जन है, ये दुर्जन है, ऐसे भेद तो होने नहीं चाहिए। तो मैं सुधारक नहीं हूँ, सुधारक कोई और लोग होंगे, मैं तो स्वीकारक हूँ।
सो, इस कॉन्वर्सेशन से एक चीज़ जो मुझे आपसे मैं जानना चाह रहा हूँ कि एक पॉइंट बहुत चलता है कि क्या लाइफ का कोई पर्पस है, लाइफ क्या क्या कोई उद्देश्य है, कोई पर्पस है? इंडिविजुअल तो हमारे होते हैं, बट क्या जीवन का कोई उद्देश्य लगता है कि, या फिर ये सिर्फ एक एक एवोल्यूशन की चेन है जो चल रही है, या फिर सही में इसमें कुछ पर्पस है?
ये पूरा मामला जो हम फियर वाली और लव वाली बात करते हैं, उसका जो मूल है वो यहाँ पे है, क्योंकि ह्यूमन बीइंग का जो ब्रेन है उसको रेशनल बनाया गया है, जो किसी और के पास नहीं है सजीव सृष्टि में, सिर्फ मनुष्य के पास है थिंकिंग और कॉज इफेक्ट। अब देखिए, आप आ, किसी आ, तोता है, उसके सामने मिर्च का फिल्म लगा के देखो तो उसको कुछ फर्क नहीं पड़ेगा। तोते मिर्च को पसंद करते हैं लेकिन मिर्च की फिल्म को पसंद नहीं करते, क्योंकि उसके सॉफ्टवेयर ही ऐसा बना हुआ है। लेकिन हमारा ब्रेन इमेजिन करता है, तो हम क्या करते हैं कि भाई हम किसी खाने का शो देख लेते हैं यूट्यूब में और हमको लगता है कि ये तो आज ही खाना है भाई, ये आज ही बनाएंगे, आज ही ऑर्डर करेंगे पिज्जा। तो उसके ऊपर तो पूरा ये संसार हुआ, कला का संसार ही वहां से शुरू हुआ कि आप झूठ कैसे बताओगे। कलाकार मानी क्या, मैं तो खुद कलाकार हूँ, कला का प्रेमी हूँ और कहता हूँ कि भाई आपको अच्छी तरीके से झूठ बोलना आना चाहिए। आप डायनासोर बता रहे हो, डायनासोर है नहीं, लेकिन आप दो घंटे में डायनासोर फील कर पाओगे कि ये डायनासोर ही है मेरे सामने।
Yes,
तो ये जो चीज आई, जो बेस आया हमारे यहाँ, वो उस वजह से तो आया कि भाई हम ये सोचते रहते हैं, सोचते रहते हैं, तो इमेजिन करते रहते हैं। हमारे दिमाग का प्रोसेस ही ऐसा हुआ, इमेजिन वाला। तो हमने काफ़ी सारा इमेजिन कर लिया कि ये होता है, ये होता है, ये होता है, और इमेजिनेशन में गॉड भी आ जाते हैं।
राइट.
तो ये जो बेसिक सवाल आया कि मैं कहाँ से आया और लाइफ का पर्पस क्या है, फिर हम इमेजिन करने।
Our consciousness has a nature of simulating future, that it is always simulating the future, right? Because जब वो फ्यूचर सिमुलेट करता है तो उसे प्रेडिक्टेबिलिटी मॉडल मिलता है कि फ्यूचर का मॉडल ऐसा है, तो वो एक सेफ्टी और सर्वाइवल के लिए एक टूल उसका काम करता है, तो वो सिमुलेट करता रहता है। तो और आपने एक पॉइंट यहाँ पे बीच में बोला कि कॉज एंड इफ़ेक्ट, तो कहीं ना कहीं शायद हमारा ब्रेन भी एक कॉज एंड इफ़ेक्ट का आउटपुट है, इसलिए वो हमेशा कॉज एंड इफ़ेक्ट पे ही सोचता है। तो ब्रेन हमेशा ये सोचने का प्रयास करता है कि यूटिलिटी क्या है लाइफ की। तो कहीं ना कहीं शायद जब वो ये बोल रहा है कि लाइफ का पर्पस क्या है, तो ये पूछना चाह रहा है कि यूज़ क्या है लाइफ का ultimately.
Why we are here.
Yes,
और फिर उसको ये भी, क्योंकि मृत्यु का डर है, ये जैसे भय की हम बात कर रहे हैं, हम प्यार कर सकते हैं जीवन से लेकिन मृत्यु से प्यार नहीं कर सकते, कि किसी को मृत्यु से प्यार नहीं होता। तो वो डर जो है कि बाद में क्या होगा, तो फिर और हम सोचने लगते हैं, क्योंकि हम मनुष्य तो ऐसा मानता है कि मैं केंद्र हूँ, ये मेरे इर्द गिर्द ही पूरा संसार है, ये ब्रह्मांड मेरे इर्द गिर्द घूमता है, मेरे लिए है, I am the centre of the universe.
I am the centre of the universe,
तो उसकी वजह से उसको लगता है कि नहीं, यहाँ से खत्म तो नहीं होगा मामला, ये फुल स्टॉप तो नहीं है, आगे भी जा सकते हैं। तो मैं तो इतना मानता हूँ, मैंने काफ़ी कुछ पढ़ा, काफ़ी कुछ जो फील किया, सिर्फ पढ़ने की बात ये तो है नहीं, ये सिर्फ पढ़ने से नहीं आता, ये आपकी अंदर से फीलिंग आवाज़ आती है, इनर कॉलिंग जिसको कहते हैं। तो उसमें से मैंने दो मोटे मोटे तरीके से दो थियरी निकाली कि एक पर्पज़ ये है कि भाई लार्जर स्कीम ऑफ थिंग्स है, उसमें आपका आपका कर्म, आपका सदाचार, आपके जीवन की जो धारा, जो बाद में क्या है, मृत्यु के बाद का जो पूरा जो संसार हमने रचा है, मृत्यु के बाद का, जीवन का नहीं, उसके लिए आप क्या तैयारी कर रहे हैं, ये पर्पस है। तो आप जिंदा इसलिए हो कि भाई आप उसके बाद में क्या करोगे, ये कर्म ऐसे करोगे, ये करोगे, वो करोगे, ऐसे आप भक्ति करोगे, ये करोगे, और उसका फल आपको बाद में मिलेगा, लाइक ए फिक्स डिपॉजिट। तो अभी आपको पैसे नहीं मिलेंगे, वो पक जाएगी तब आपको मिले। ओके, एक थियरी ये आई। दूसरी थियरी ये आई कि भाई बाद में क्या है, एग्नोस्टिक, अज्ञेयवादी जिसको कहते कि भाई बाद में क्या है हमें पता नहीं, और जो लोग कहते हैं वो उनका अनुभव हो सकता है, हमने तो कभी वो लिया नहीं।
agnostic,
किसी ने कहा कि भाई मैं तो घूम के आया हूँ, मैंने देखा है कि बाद में ये हुआ है, लेकिन मेरा अनुभव नहीं है, तो मैं तो कह दूंगा भाई आपका हो सकता है, लेकिन मुझे तो कभी देखा दिखाई नहीं दिया ऐसा दृश्य। तो ये एग्नोस्टिक थियरी ये कहती है कि भाई जीवन का पर्पज है जीवन, लाइफ इटसेल्फ, करके उसके बाद का आप सोचने के भाई वक्त क्यों बर्बाद करो।
ट्रू,
इस तो दो थियरी डिफरेंट है, western and eastern. Eastern world में जितने भी रिलीजन आए आप देख लीजिए, वो सब रिलीजन, क्योंकि क्रिश्चियनिटी हमें वेस्टर्न लगती है, लेकिन आई है ईस्ट में से, जेरूसलम से आई, Jesus was Israeli.
right,
He was not Greek, he was not Roman, he was not American और यूरोपियन।
ओके,
ओके, तो सबके जितने रिलीजन आए वो तो ईस्ट में से आए। तो उसने बाद वाली ये बात ही की है सब रिलीजन ने। ये ईस्ट वाली थॉट है, एक धारा ईस्ट की है, पर्पस वाली, कि वो बात के पर्पस की बात में सोचते हैं और उसके लिए कर्म, जजमेंट डे, कयामत, सब कुछ आ गया उसके बीच। वेस्टर्न थॉट जिसको मैं कहता हूँ उसका रिलीजन से संबंध ही नहीं है। वो Socrates, Leonardo da Vinci, scientist लोग, आर्टिस्ट लोग, Renaissance, rational thoughts, Plato, Aristotle, absolutely ये पूरा जो ग्रीक रोमन कल्चर का जो पैगन, वहाँ से ग्रीक रोमन आया, फिर वो इन्फ्लुएंस होके वेस्टर्न वर्ल्ड के साथ, क्रिश्चियनिटी के साथ जुड़ गया।
Plato, Aristotle and ये पूरा जो लाइन इनका फिलोसोफर्स का लाइन है,
सो मैं बिकॉज ऑफ क्रिश्चियनिटी स्प्रेड हमें लगता है कि क्रिश्चियन कल्चर है, नहीं, western culture is a thought different. ये वो मानता है कि वो वीकेंड इकोनॉमी का मामला है कि आज खा लिया, आज मजा कर लिया, अब सोमवार को फिर से कमा लेंगे, शनिवार को खर्च कर देंगे। ये वेस्टर्न थॉट है, ये माइंड प्रोसेस इसलिए हुआ है क्योंकि वो ग्रीको रोमन जो थॉट की धारा है उसमें रिलीजन नहीं है। उन्होंने ये सोचा कि पर्पस इज लाइफ, इसमें जितना आनंद कर लो। इसलिए साइंस सबसे ज्यादा इनोवेशंस वहां से है, सबसे ज्यादा, क्योंकि उन्होंने लाइफ के बारे में सोचा, हमने आफ्टर लाइफ के बारे में सोचा। तो इस्लाम में भी इतनी इनोवेशन नहीं आए। इनोवेशन में नहीं, साइंटिफिक इनोवेशन पिछले 200 साल से जो हम यूज कर रहे हैं, camera, microphone, television, mobile या ए आई, व्हाटएवर, तो वो क्यों वेस्ट में से ही हर बार आ रहे हैं?
technology and overall, या
शुरू वहां से होते हैं, क्योंकि ये पूरी धारा वेस्ट मानी धारा, फिर वो सिंगापुर से वो साइंटिस्ट भी वहां चला जाएगा और भारत से भी चला जाएगा।
यस,
धारा वो है उसकी सोचने की धारा इतनी। मैं कहता हूं कि भाई ये उसने लाइफ का पर्पस सोचा कि भाई हम सॉल्व कैसे करेंगे, लकड़ियां बुनने के लिए नहीं जाना है तो कैसे कुकिंग रेंज बनाएंगे, अगर वॉइस को एम्पलीफाई करना है तो माइक्रोफोन कैसे बनाएंगे, अगर विजुअल किसी को पहुंचाना है तो इंटरनेट कैसे क्रिएट करेंगे।
तो जो जीवन चल रहा है उसी को कैसे बेहतर बनाएं, उसी में कैसे डीपली इन्वॉल्वमेंट के साथ में जिया जाए, इंस्टेड ऑफ थिंकिंग की बात का कोई फ्यूचर है उसको सोचने के बाद।
एग्जैक्टली, यस। तो ये टकराव आप बोले तो टकराव, या आप डिफरेंस बोले तो डिफरेंस, जो आप कॉन्फ्लिक्ट भी बोल सकते हो डिफरेंस भी बोल सकते हो, वो ये है। बेसिक मैंने इतने सालों पढ़ने, घूमने, लिखने, सोचने के बाद जो तारतम्य निकाला है उसका है वो ये है। तो मैं इतना कहता हूँ, उसकी कंक्लूजन आप मुझे ये भी पूछ सकोगे कि भाई कंक्लूजन क्या है, ये तो आपने फिर और कंफ्यूज कर दिया।
<laughs> Yes,
<laughs> तो कंक्लूजन मैंने ये निकाला है कि जीवन का पर्पस है वो आनंद है
या
जीवन का, और मृत्यु का पर्पस है वो निर्वाण है।
ओके,
जो निर्वाण की बात करते हैं वो मृत्यु के बाद ही होगा, जीवन में तो होगा नहीं।
राइट, गुड पॉइंट,
तो आनंद तभी आप कर सकते हो जब दूसरों को आनंदित करोगे।
क्योंकि अकेले आनंद में होना तो प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं है। दूसरे लोग आनंद में नहीं होंगे तो आपको मार देंगे।
खुद आनंद में रहने के लिए लोगों को आनंद में लाना ज़रूरी है। This is the purpose of life. और डेथ का पर्पस है जो निर्वाण या मोक्ष और जो भी है, that is the purpose of death.
और आपका जीवन आप पारदर्शक तरीके से दूसरों को आनंदित कर, जब दूसरों को आनंदित करने में हर कोई क्राइम निकल जाएगा। देखिए, बलात्कार नहीं कर सकोगे, खून नहीं कर सकोगे, लूट नहीं कर सकोगे।
राइट,
तो मैंने कहा ना कि you to spread the happiness. अकेले हैप्पी होने से कुछ नहीं होगा। आप हैप्पी हो लेकिन दूसरा खा जाएगा आपको, क्योंकि वो तो वायोलेंट है, वो अनहैप्पी है। तो स्प्रेड द जॉय और स्प्रेड द हैप्पीनेस के बारे में जब मैं बात करता हूं तब मैं कहता हूं कि एलिमिनेशन ऑफ क्राइम है।
yes.
You can not do crime. तो ये जो मामला है थोड़ा डीप है, ऊपर ऊपर से बड़ा सस्ता लगता है कि एंजॉयमेंट की बात कर रहे हैं, लेकिन अंदर आप जाओगे तो डीप है, क्योंकि आप दूसरे के एंजॉयमेंट को दखल अंदाजी किए बिना एंजॉयमेंट कर। मेरी गाड़ी में मैं एंजॉय कर रहा हूं लेकिन किसी को कुचल के नहीं जा रहा हूं।
या फिर अपने घर में म्यूज़िक सुन रहे हैं रात को, लेकिन पड़ोसी भी ना जगे इसका भी ख्याल रख रहे हैं।
एग्जैक्टली एग्जैक्टली। तो वहां पे तो ह्यूमन सिविलाइजेशन वाला, सिविलाइज सोसाइटी वाला मामला आ गया ना। सिविलाइजेशन क्या है? हम दूसरों का ख्याल रखीजिए, वही तो सिविलाइज सोसाइटी है।
ओशो का जिक्र भी एक बार हमारे बातों में आया, तो और मैं खुद भी काफ़ी पसंद करता हूँ, काफ़ी कंट्रोवर्शियल रहे हैं, बट मुझे लगता है कि अपने समय से आगे थे और बड़ा रो, मतलब बहुत ट्रांसपेरेंट।
बिल्कुल,
जनरली लोग क्या थोड़ा मीठी मीठी बातें करना, कई बार spiritual gurus वो ज़्यादा पसंद करते हैं, राइट। और एक वो रोनेस थी। तो ओशो को आपने क्या पढ़ा है और उनकी टीचिंग्स की मॉडर्न वर्ल्ड में आपको क्या लगता है कि क्या एप्लीकेशन लगती है?
बहुत अच्छा सवाल ये भी पूछा आपने, क्योंकि ज़्यादातर लोग बात ही नहीं करते उनके बारे में, कंट्रोवर्शियल फिगर मान के साइड में रख देते हैं। जैसे एक हमारे जितने संत है, महात्मा है, वो सब कुछ उदाहरण से लेकर बात करने के तरीके तक वहां से ले आते हैं। एक अकेले एक मोरारी बापू का एक अपवाद है कि जब हम वहां पे गए और उन्होंने पब्लिकली बोला कि भाई मुझे ओशो को पढ़ना अच्छा लगता है, मैं हर बात में सहमत नहीं हूँ उससे, लेकिन उनके पास ज्ञान था, उसकी मैं वंदन करता हूँ उस ज्ञान। तो मैं ऐसा कहता हूँ कि भाई देखिए, कोई भी फिगर, उसमें jay vasavada भी आ जाएगा, YSR भी आ जाएंगे, ओशो भी आ जाएंगे, कोई भी फिगर दो तरीके से व्यक्त होते हैं, एक विचार में और एक आचार में। अब हर बार विचार और आचार के बीच में अंतर थोड़ा रहता है। अब अगर जिसने मैथमेटिक्स बेसिक थोड़ा ट्रिगोनोमेट्री पता होगा उसको पता होगा एक्स टेंड्स टू जीरो, यानी आप जीरो तक पहुंच नहीं पाओगे, ट्रेंड करेगा, ट्रेंड करेगा।
टेंड करेगा, यस।
जैसे मैं कहता हूं कि भाई गर्मा गर्म कॉफी पीनी है, तो अल्टीमेटली हॉट कॉफी में तो पी ही नहीं पाऊंगा। बोल दिया मैंने कि बहुत गर्म कॉफी पीनी है, मैं तो गर्म कॉफी का आदमी हूं, लेकिन एक्चुअल गर्म तो मैं पी नहीं पाऊंगा, मुझे फूंक फूंक लगा कि उसको थोड़ा ठंडा करना पड़ेगा। तो बोलने में जो हम कह सकते हैं ना कि गर्म कॉफी पीनी है, वो जब आचरण में जब आते हैं ना तब उसमें twenty percent thirty percent transmission loss होता है, हर किसी में होता है। प्यार की बात करने वाला आदमी कोई हर चौबीस घंटे गुलाब और चॉकलेट की बात नहीं कर पाता।
ओके, क्योंकि उसके भी देह धर्म होते हैं, उसके भी कुछ और काम करो, उसको स्नान भी करना है, उसको अब पुरुष है तो सेव भी करनी है। तो ये मैं कहता हूं कि भाई ओशो को आप विचार में लीजिए। हम क्या करते हैं, ओशो के आचार देख के उससे दूर हो जाते हैं। आचार तो कंपल्सन है, क्योंकि आपको कॉम्यून बनाना है तो दूसरे लोगों को साथ में लेना पड़ेगा। उनके जो ओशो को मैं मैं इस तरीके से देखता हूँ कि कम जीवन में उन्होंने बहुत कुछ करने की कोशिश की।
ट्रू।
जब आप बहुत कुछ करने की कोशिश करते हैं, जैसे हम बात कर रहे थे डिजिटल एक्सप्लोजन हो गया है हमारे बीच, तो टाइम कम है और एक विस्फोट बड़ा हुआ, अचानक सबके हाथ में मोबाइल आ गए, इंटरनेट आ गए, उसका एजुकेशन नहीं आया। पहले क्या होता था कि आपको पहले एजुकेशन आता था कि इंजीनियरिंग क्या है, फिर आपको कहता था कि बाबा आप डैम बना लो, आप पुल बना लो। अब ऐसा है कि भाई आप पुल और डैम बना लो, बाद में सीखो कि पुल और डैम क्या है। डिजिटल एक्सप्लोजन ऐसा हो गया। तो ओशो को बिकॉज उनके पास बहुत ज़्यादा अपनी ओरिजिनल सोच, बहुत ज़्यादा सोच, जब किसी बर्तन में आप बहुत ठूंस दोगे तो बर्तन फट जाएगा। It's a physical law, उसको तो आप डिफाइन नहीं डिफाइन नहीं कर पाओगे, उसके बाद बाहर नहीं जा पाओगे। तो ओशो में मैंने ये देखा कि भाई उन्होंने कहीं से उधार तो लिया नहीं, उन्होंने शास्त्रों का संदर्भ लिया, उधार नहीं लिया। उधार मानी उन्होंने कि भाई लोग क्या कहते हैं कि बुद्ध को आगे करके अपनी दुकान चलाते हैं, कृष्ण को आगे करके अपनी दुकान चलाते हैं। उन्होंने किसी को आगे नहीं किया, उन्होंने सबका खंडन भी करते गए, महिमा भी किया, जो अच्छा लगा उसका महिमा भी किया, लेकिन अपने ऑब्जर्वेशन से किया। तो अब इतने वो खुद बोले हैं कि भाई basically I am a man of meditation and love, प्रेम और ध्यान। मैं मृत्यु के बारे में बात ही इसलिए करता हूं कि मृत्यु तक पहुंचने के लिए ये ही दो चीज चाहिए, बाकी सब आपको खिलाने के लिए मैं आपको आपके साथ खिलवाड़ कर रहा हूं, क्योंकि आप सुनोगे नहीं, सीधा प्रेम और ध्यान के बारे में बात करूंगा तो मैं आपको शौक भी करूंगा, सुबह में किसी का प्रशंसा कर दिया, रात को उसकी टीका भी कर दूंगा, आपको विरोधाभास लगेंगे। लेकिन वो ओशो को आप साइड में रखिए, मैं आपसे कह रहा हूं मेरा दृष्टिकोण कि ये पूरी कुदरती विरोधाभासी है, पैराडॉक्सियल है। अब देखिए, एक जगह पे अंधेरा है, एक जगह पे उजाला है। अमेरिका में जब सुबह होती है तो भारत में अंधेरा हो जाता है। पानी भी बरसाता है कुदरत और आग भी बरसाता है, गर्मी भी आती है, बारिश भी आती है, ठंडी भी आती है, डेजर्ट भी है, रण भी है और हिमालय का हिम भी है,
ठीक। जीवन भी आ रहा है, मृत्यु भी आ रही है,
मृत्यु भी आ रही है। तो ये पूरा जो जिसको हम किसी ने किया कैसे किया वो तो बड़ी लंबी चर्चा हो जाएगी, लेकिन जो हुआ है उसमें जितना आप लार्ज देखोगे ना तो आपको पैराडॉक्सल कॉन्ट्राडिक्शंस देखा देगा।
Contradiction. यस,
तो ओशो बड़े लार्ज हो गए तो उसमें कॉन्ट्राडिक्शंस ज्यादा हो गए, इसलिए लोग उसको डाइजेस्टिव सिस्टम को हजम नहीं हुआ है, दिमागी डाइजेस्टिव सिस्टम को, भाई ये तो इसमें जाना नहीं है, ये ये हम पचा नहीं पाए,
that's a good point. क्योंकि हमें ज़्यादातर एक साइड चाहिए होती है, हम तो कॉन्ट्रडिक्शंस को होल्ड करके चल नहीं सकते।
सेफ फील करने के
हम दो कॉन्ट्रडिक्टरी आइडिया को होल्ड करके चलना is very difficult for any person. So they they want to take side, and he was not taking side, he was like creating contradictions.
दिवस। उन्होंने तो अपना ही खंडन शुरू कर दिया बाद में।
अपना खुद का खंडन शुरू कर दिया, अपने शिष्यों का खंडन शुरू कर दिया। ज़्यादा कंट्रोवर्सी तो इस वजह से हुई कि अपने लोग ही उनको दूर होते हुए चले गए। लेकिन ही वॉज अ फिनोमिनन। मैं ये मानता हूँ कि ऐसा आदमी पूरी, जैसे आइंस्टाइन को लोग कहते हैं फिनो, कि ऐसा ब्रेन पैदा नहीं हुआ तो मैं उसके साथ में रख सकता हूँ कि ही is a,
फिलोसफी में अगर he is the man that very radical ideas, original ideas, way ahead of time. कुछ बहुत एक्सट्रीम भी थे, ऑफ कोर्स देयर सब बहुत एक्सट्रीम है।
या बिल्कुल एक्सट्रीम थे, और वो उन्होंने दो कंबाइन कर दिए ना, वो फिजिकल वर्ल्ड भी ले आते थे स्पिरिचुअल वर्ल्ड में। तो उनका एक ये था कि भाई इस तरीके से मैं ज़्यादा उनका हेल्प मैंने देखा है, इसमें मैं भी आ गया। हर किसी का, किसी भी आर्टिस्ट को आप पूछ लो, किसी भी क्रिएटर को आप पूछ लो, आर्टिस्ट मानी नॉट ओनली परफॉर्मिंग आर्टिस्ट, कोई भी क्रिएटिव साइड रखने वाले इंसान को आप पूछो तो उसकी एक चाह रहती है, पैसा वैसा प्रसिद्धि वो सब ठीक है, ज़्यादा लोगों तक पहुंचना। उसमें से तो महात्मा से महात्मा मुक्त नहीं हो पाए। उनके ये अब, अब बुद्ध बैठ सकते थे ना, पेड़ के नीचे ही बैठ के पूरा जीवन समाप्त कर सकते थे। वो वहां से खड़े हुए, नगर में आए।
शायद यही उनका नेचर भी शायद यही करवाना चाहती है उनसे कि जो अगर एक, एक थॉट प्रोसेस, मतलब जुड़ना मतलब अपने विचारों से जो इंसाइट्स हैं, वो इंसाइट्स, वो विजडम लोगों के साथ में शेयर करना, दैट इज देयर
तो महावीर ने तो वस्त्र भी त्याग दिए थे, फिर भी विहार किया, लोगों तक पहुंचे कि भाई ये मेरे पास ज्ञान है, आप जरा सीख लो। ज्ञान ही ऐसी चीज है कि आप होल्ड नहीं कर पाओगे, आपको शेयर करना ही पड़ेगा।
राइट.
ज्ञान अपने साथ शेयरिंग की भूख लेके आता है। आपके पास कुछ अच्छा आ गया तो आप वीडियो डालेंगे, आप लेख लिखेंगे, कुछ नहीं आता तो व्हाट्सएप पे स्टेटस डाल दोगे, ओके।
रोक नहीं सकते आप, एक अंदर से। परफेक्ट,
तो ये ज्ञान शेयरिंग लेके आता है। तो उनके हिसाब से मैंने, मैं मानता हूँ कि वो शेयरिंग में थोड़ी ओवर स्पीड हो गए, क्योंकि उनको ऐसा लग रहा होगा कि बहुत ज़्यादा हो गया, बहुत ज़्यादा हो गया, तो जल्दी बांट दो, जल्दी ज़्यादा लोगों तक पहुंच जाओ। और ज़्यादा लोगों तक पहुंचने के लिए तो आपको तरीके चाहिए। फिर मार्केटिंग वाला मामला आ जाए, जिसके वो एक्सपर्ट भी थे, पता भी था कि लोगों को कैसे मार्केटिंग करके पहुंच जाना है। इसीलिए तो हम उनको याद कर रहे हैं, वरना तो फिलोसोफर्स लोग तो लोग भूल जाते हैं। कृष्णमूर्ति भी थे, लेकिन ज़्यादातर लोग आज याद नहीं करते उनको।
राइट।
तो ये उनको पता था कि स्टोरी टेलिंग भी करना है, शॉक ट्रीटमेंट भी देना है, मार्केटिंग भी करना है, कंट्रोवर्सी में भी रहना है,
कंट्रोवर्सी क्रिएट करनी है, कॉन्ट्रडिक्शंस भी क्रिएट करने हैं। ब्यूटीफुल।
कॉन्ट्राडिक्शंस भी क्रिएट करने हैं। लेकिन उनके पास जो है, मैं मानता हूं कि अगर आपको हिंदुस्तान को सही तरीके से में समझना है, बहुत पढ़ना पड़ेगा। एक लाइफ टाइम में वो संभव नहीं है इतने सारा पढ़ के प्रोसेस करना। तो उसके लिए रेडीमेड रेकनर, जिसको रेडी रेकनर कहते हैं अभ्यासक्रम की भाषा में, वो ओशो है।
So now we will move to the rapid fire round. So it was an amazing conversation so far. So now let's move to the rapid fire, Jay ji. Early bird or night owl?
Night owl,
What is your favorite Gujarati dish?
Batata vada,
So one thing that you would like to change about the world.
Hatred,
What is the last book you read?
Last में पीयूष मिश्रा की जो आत्मकथा आई वो अभी खत्म तो नहीं हुई लेकिन आधी हो गई, तो ये लास्ट है।
Okay. आपके कंटेम्प्रेरी ऑथर जिन्हें आप बहुत ज़्यादा एडमायर करते हैं और क्यों?
दीपक सोलिया जी करके है, अ, उनको ज़्यादा मैं एडमायर करता हूँ क्योंकि वो बात को बड़ी सॉफ्ट और सही तरीके से कह सकते हैं। और एक सुभाष भट्ट है जो स्पिरिचुअल बातें बड़ी अच्छी तरीके से कह सकते हैं, उनको एडमायर करता
If you could change one thing about the literary scene in India, what would it be?
हूँ। More freedom, more liberty. Before without liberty you can not have creativity.
अगर आपको एक डिनर पार्टी प्लान करने का मौका मिले हिस्ट्री के कोई भी तीन फिगर्स के साथ, तो वो तीन फिगर्स कौन से होंगे?
एक तो बड़ा डिफाइंड है, कृष्ण होंगे, ओके, तो उनके साथ तो डिनर करने में मजा ही मजा आएगा, छप्पन भोग वाला डिनर हो जाएगा।
<laughs>
आ, दूसरा मैरिलिन मनरो, उनको तो मैंने पर्दे पे ही देखा है तो वो देख लेंगे कि भाई, डिनर में कैसे दिखते हैं।
लवली।
और आ, तीसरा ओशो।
ऐसा कौन सा आपका एक स्किल या टैलेंट है जो बाहर के लोग नहीं जानते लेकिन आपके कुछ करीबी लोग जानते हैं सिर्फ?
लोग ये जानते हैं कि मैं कितना खाता हूँ या कितने कितने अच्छे अच्छे स्वाद वाला खाता हूँ, लेकिन लोग ये नहीं जानते कि मैं कितना नहीं खाता हूँ। यानी मैं पूरा मील स्किप करता हूँ, मैं ब्रेकफास्ट भी नहीं लेता और मैं ज़्यादातर डिनर भी नहीं लेता।
अभी तक आपके किसी फैन ने सबसे अनयूजुअल या अनएक्सपेक्टेड कोई गिफ्ट दिया हो?
एक लड़की ने अस्मिता पर्व मोरारी बापू के यहाँ था, जहाँ मैं सिनेमा के ऊपर बोला था, तो सब लोग नेचुरली उस जमाने में मोबाइल में कैमरा नहीं थे, ये तो सालों पहले 2008 की बात है, तो वो बड़े, बड़े बेसिक मोबाइल थे उस वक्त। तो उसने आके मुझे किसी कर लिया सीधा पब्लिकली महुआ में अस्मिता पर्व के प-, प-, पंडाल में, ठीक है मोरारी बापू की जगह थी तो किसी ने कोई प्रॉब्लम नहीं किया, दूसरी जगह पे होता तो वो वक्ता के तौर पे दूसरी बार बुलाते भी नहीं मुझे। तो ये सबसे अनयूजुअल, क्योंकि इवन आई वाज शॉक्ड कि भाई कोई, कोई फोटो निकालने आएगा, कोई ऑटोग्राफ लेने के लिए, कोई अच्छी अच्छी बातें करेगा, उससे कहा कि भाई इतना अच्छा लगा, इतना अच्छा लगा कि बस बाद में कहा, पहले तो किस कर लिया, बाद में कहा।
किस कर लिया?
तो I was so shocked, it it was a pleasant memory as well. तो अनयूजुअल लेकिन प्लेजेंट।
लवली, लवली, ये तो बहुत अच्छी मेमोरी है। So what is your favourite travel destination? क्योंकि आप पूरी दुनिया घूमे, सबसे फेवरेट आपकी कौन सी देश रहा है?
मोस्ट फेवरेट में तो मैं ऐसा कहूँगा कि New York.
The most significant personal change you have made in the last year?
Personal change मैं बहुत ज़्यादा वॉइस थ्रो कर करके बोलता था, आज भी वो आधा तो है लेकिन मैंने आधा किया।
So what inspires you the most in life?
Life itself, life is a beautiful endless book और movie you can say.
One piece of advice जो आप चाहते हो कि आपको दस साल पहले मिला होता।
दस साल पहले किसी ने अगर कहा होता कि भाई जितनी किताबें पढ़ रहे हो उसके साथ थोड़े इन्वेस्टमेंट भी कर लो तो किताबें रखने के लिए जगह तुम बना सकोगे।
A movie you can watch repeatedly without getting tired.
La La Land.
The most challenging part of writing a book.
जो नहीं कहा हो दूसरों ने रिपीटेशन टाल के एलिमिनेशन करते हुए आप उसको बेटर प्रेजेंटेशन कैसे कर सकते हो, better presentation as well. Writer लोग लिख तो पाएंगे नया जो दूसरों ने नहीं कहा, लेकिन आज के ज़माने में सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है how to present a book. तो मैं अपनी बुक सेल्फ डिज़ाइन करता हूँ, तो मेरे किसी भी बुक को आप देख लीजिए, डिज़ाइनर दोस्त है, जैसे कैमरामैन होते हैं वो डायरेक्टर के तौर पे काम करते हैं।
बट आप प्रेजेंट खुद करते हैं।
हाँ, मैं खुद बा, बाजू में बैठ के एक एक पेज को डिज़ाइन करूँ।
How do you tackle writers block?
आता ही नहीं अभी तक। ये राइटर्स ब्लॉक हमारे जैसे राइटर के लिए नहीं है, वो तो जो फिक्शन के बड़े बड़े सुरमा है उनके लिए है कि मैं कहानी कहाँ से ले आऊंगा। हम तो नॉन फिक्शन के राइटर है और नॉन फिक्शन के राइटर को राइटर्स ब्लॉक तो वो बड़ी लग्जरी हो जाएगी उनके लिए।
अगर jay vasavada जी किसी पैरेलल यूनिवर्स में होते और राइटिंग नहीं होती तो और क्या कर रहे होते?
Film making.
फिल्म मेकिंग कर रहे होते। और लास्ट क्वेश्चन कि आपके पूरे जीवन से अगर दो या तीन ऐसे सीक्रेट्स आप दे सकें या स्टेप्स दे सकें जो लोग सफल होना चाह रहे हैं, भले ही ऑथर बनने की जर्नी में या किसी और चीज़ में, क्या दो या तीन सबसे इम्पोर्टेंट लेसन आप अपने जीवन से दे सकते हैं जो लोग फॉलो करें?
अपने सपनों के साथ अपनी क्षमता को चेक करो। लोग सपना ही देखते रहते हैं, क्षमता नहीं देखते।
क्या बात है।
सपना और क्षमता डिफरेंट चीज है। तो एक लेसन तो मैं ये देना चाहूंगा। दूसरा ये देना चाहूंगा कि भाई आप अगर कुछ करना चाहते हो तो चेक कर लो कि किस में आप बेहतर हो, उसमें आपका हंड्रेड परसेंट दे दो, और जिसमें बेहतर नहीं वो उसको छोड़ दो, उसको पकड़ के मत रखो कि नहीं ये करना है, ये चैलेंज है, ये लोग क्या कहेंगे। वो अपने आप जो अच्छा कर लोगे ना, जो जिसमें बेहतर हो, तो लोग वो भूल जाएंगे कि आपकी कमियां क्या है, आपकी मर्यादा क्या है, अपने आप भूल जाएंगे। सचिन ने क्रिकेट अच्छा खेल दिया, अब सचिन कैसा दिखता है, उसकी हाइट कैसी है, वॉइस कैसा है, लोग भूल गए। तो
एक ही गुण इतना बड़ा कर दो कि बाकी सब।
यस। और तीसरा जो है वो अमिताभ बच्चन ने केबीसी में सूत्र के तौर पे कहा था और उसकी लाइफ में भी उसने अप्लाई किया, सीखना बंद तो जीतना बंद।
सो ट्रू।
अगर आपको कांस्टेंट जीतना है तो कांस्टेंट सीखना पड़ेगा।
कुछ शब्द अगर जो इनर वेलनेस ट्राइब का जो मिशन हमने चालू किया है, अगर कुछ शब्द आप कहना चाहें कि how you see this mission, how you see this initiative.
वो एक बड़ा अच्छा, मुझे तो ये नाम ही बड़ा अच्छा लगा। ट्राइब तो लोग को अपना कबीला मजबूत करने के लिए और दूसरे कबीलों को एलिमिनेट करने के लिए बनाते हैं। हिस्ट्री तो ये रहा ट्राइब का। ये जो ट्राइब है वो तो प्यार वाली ट्राइब है कि भाई दूसरों को अच्छा बनाने के लिए ट्राइब बनाई गई है। तो मैं मानता हूं कि ये ट्राइब ऐसा है कि पूरा गोला इसमें आ जाएगा पृथ्वी का।
<laughs>
तो ये ऐसी ट्राइब नहीं है कि जिसमें एक कबीला आ जाएगा, एक गांव आ जाएगा, पूरा गोला को समा सकता है, पूरी पृथ्वी समा सकती है उसमें।